आज बुधवार का दिन है और विपक्षियों का राहु भारी है और इसकी शुरुआत कल शाम से ही हो गई थी। बड़ी खबर, अहम जानकारी, दिल्ली में टीएमसी का धरना प्रदर्शन, कृषि भवन में धरना दे रहे हैं टीएमसी के नेता, पुलिस ने हटाया है। टीएमसी नेताओं ने पुलिस पर बदसलूकी का आरोप लगाया है। दिल्ली पुलिस की सख्ती के बाद आज बंगाल में प्रदर्शन, आज लोकतंत्र के लिए काला दिन है, ये कह रही है ममता बनर्जी। तृणमूल कांग्रेस के नेताओं के धरने को लेकर राजधानी दिल्ली का माहौल गर्मा गर्म। कृषि भवन में जमा तृणमूल सांसदों, विधायकों और मंत्रियों को दिल्ली पुलिस ने रात घसीट कर बाहर कर दिया। तस्वीरों में आप देख पाएंगे mahua moitra, पुलिस ने टीएमसी सांसद mahua moitra को खींचकर पुलिस वैन में बैठाया है। पार्टी नेताओं पर हुई इस कार्रवाई का विरोध पार्टी प्रमुख ममता बनर्जी ने किया। उन्होंने ट्वीट किया, उन्होंने कहा बीजेपी पश्चिम बंगाल के गरीबों और किसानों का हक मारना चाहती है। राज्य की सीएम ममता बनर्जी ने ट्वीट करके कहा आज लोकतंत्र के लिए काला दिवस है। ये वो दिन है जब बीजेपी नेताओं के बंगाल के लोगों के प्रति उनके तिरस्कार किए जाने की बात पता चली है। बीजेपी ने पहले तो कृषि विभाग के लिए हमारी फंडिंग रोक दी। जब हमारा प्रतिनिधिमंडल कृषि मंत्री से मुलाकात करने के लिए गया तो उन्होंने उनके साथ बुरा बर्ताव किया, उनको जबरन पुलिस की ओर से वहां से घसीटा गया, हटाया गया। अभिषेक बनर्जी ने भी बीजेपी की आलोचना की है। उन्होंने कहा यह भारत के लोकतंत्र के लिए काला दिवस है, काला दिन है, जहां पर बीजेपी अपने खिलाफ उठी हर आवाज को दबा देना चाहती है। अभिषेक बनर्जी ने आरोप लगाया कि महिलाओं सहित टीएमसी नेताओं के साथ दिल्ली पुलिस ने दुर्व्यवहार किया है। उन्होंने दावा किया कि उनके बाल पकड़कर खींचे गए हैं और बाहर निकाला गया है।
ये क्या हो रहा है? एक एमपी के साथ ऐसा कर रहे हैं आप लोग, आप लोग यही है। क्या कर रहे हैं? वो एक एमपी है। ये क्या हो रहा है?
बेहद एक्सक्लूसिव खबर जिसमें आप देख पा रहे थे कि किस तरीके से mahua moitra को उठा करके वैन में बैठाया गया है, पुलिस वैन में बैठाया गया है। और टीएमसी की जो मुख्यमंत्री हैं, ताल्लुक रखती हैं टीएमसी से ममता बनर्जी, उन्होंने साफ तौर पर कहा लोकतंत्र के लिए काला दिवस और आज बीजेपी की जो मंशा है वो सभी के सामने उजागर हो गई है कि आखिरकार बीजेपी बंगाल के गरीबों के साथ किस तरीके का दोगला व्यवहार करती है। अभिषेक बनर्जी ने भी निशाना साधा। अभिषेक बनर्जी भी साफ तौर पर कहते नजर आए काला दिवस है। हम जब यहां पर पहुंचे, हमने राज्यपाल को लेकर के कहा कि राज्यपाल को तो आप नामित करते हैं, लेकिन हम तो इलेक्ट होकर के आए हैं ना। हम जनता की तकलीफ को अगर नहीं समझेंगे, उनकी बातों को, उनकी आवाज को मुखरता से आपके सामने नहीं रख पाएंगे तो हमारे होने का वजूद क्या है। ये बोलते नजर आए अभिषेक बनर्जी।